दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे लुकअप पिक्चर और लुकअप पिक्चर का यूज क्या है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। एक्सेल में मैंने यहाँ अपना एक्सेल ओपन कर लिया फ्रेंड्स। तो दोस्तों अभी तक आप लोगों ने एक्सेल में वी लुकअप का यूज़ सीखा होगा। और वी लुकअप क्या करता है, वी लुकअप एक सीट से आप दूसरी सीट पर इसकी वैल्यू को दे सकते हैं या एक कॉलम से आप दूसरे कॉलम पर इसको मैच करा के दे सकते हैं। लेकिन हम सीखेंगे यहाँ पर lookup formula और lookup formula के अंतर्गत पिक्चर को हम कैसे लगाएंगे, किस तरह उस पिक्चर को हम दूसरे सेल पे ले जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने इस सेल में ऑलरेडी पहले से फार्मूला फिल कर रखा है और यहाँ पर अगर हम किसी वैल्यू को चेंज करते हैं तो उसकी पिक्चर ऑटोमेटिक यहाँ पर देखिए चेंज हो जाएगी। जैसे देखिए यहाँ पर ये जो मेरा रोल नंबर यहाँ पर लिखा है वो 20 रोल नंबर लिखा है। 20 रोल नंबर के सामने देखिए ये पिक्चर हमारी लगी हुई है। जैसे यहाँ से हम रोल नंबर अपना ये 20 लेते हैं 20, देखिए यहाँ पर 20 नंबर की जो पिक्चर है उसके शीशे वो पिक्चर भी चेंज हो जाती है। तो ये किस तरह होता है, फ्रेंड्स ये होता है lookup formula के द्वारा। तो देखिए हम कैसे पिक्चर को लगाएंगे, किस तरह चेंज करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ऑलरेडी मैंने फार्मूला लगा रखा है और हम आपको बताते हैं नेक्स्ट अगली सीट में कि आपको कैसे इसकी फॉर्मेटिंग करनी है, किस तरह आपको फार्मूला लगाना है। तो चलिए यहाँ पर सीट 3 पे हम क्लिक करते हैं और यहाँ पर देखिए कुछ डेटा हमने उसी तरह इसको बना लिया है और यहाँ पर कोई भी फार्मूला अभी हमने लगाया नहीं है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक ड्रॉप डाउन लिस्ट लाएंगे इन रोल नंबरों की। फ्रेंड जहाँ पर आपको इन रोल नंबर की ड्रॉप डाउन लिस्ट लाना है, सबसे पहले उस सेल को सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आपको जाना है डाटा मेनू में और यहाँ पर देखिए लिखा है डाटा वैलिडेशन, इस पर क्लिक करिए और यहाँ पर आपको ले लेना है लिस्ट, लिस्ट ले लीजिए और सोर्स पे क्लिक करने के बाद आप उन सारे रोल नंबरों को सेलेक्ट कर लीजिए कुछ इस तरह। सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको ओके कर देना है। जैसे ओके करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पर देखिए आपके सामने ये ड्रॉप डाउन लिस्ट आ गई है और यहाँ से हम कोई एक नंबर ले लेते हैं। इसके बाद इसकी कुछ हम फॉर्मेटिंग कर लेते हैं। होम में गए और यहाँ से मैंने लगा दिया इसको सेंटर और मिडिल अलाइन पे क्लिक किया और यहाँ से कर लिया बोल्ड और इसकी हम कुछ साइज बढ़ा लेते हैं कुछ इस तरह और यहाँ से हम कर लेते हैं कुछ बैकग्राउंड कलर। अब फ्रेंड्स हमको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर एक पिक्चर लानी है। जैसे ये मैंने 20 अपना रोल नंबर ले लिया 20, अब 20 नंबर के आगे जो पिक्चर है ये, ये पिक्चर हमको यहाँ लाना है। तो वो हम कैसे लाएंगे, सबसे पहले आपको जाना है फ्रेंड्स फार्मूला पे और फार्मूले पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर लिखा है नेम मैनेजर, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर न्यू करना है। न्यू कर लीजिए और न्यू करने के बाद अब आप यहाँ पर कोई भी नेम दे दीजिए, यहाँ पे आप जो नाम चाहें वो दे सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया A S T H A। आप अपना नेम लिख सकते हैं, आप जो नेम देना चाहें वो नेम दे सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद आपको क्या करना है, रेफर टू पे क्लिक करना है और यहाँ पे फार्मूला क्या लगाना है आपको, यहाँ पर आपको लिखना है सबसे पहले I N D E X index लिखना है और ब्रैकेट ओपन करना है। ब्रैकेट ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, ये जो हमारी पिक्चर है इन सारे सेलों को सेलेक्ट कर लेना है, कुछ इस तरह की रेंज दे देना है ऐसे। तो मैंने इन सारे पिक्चरों की रेंज दे दी है। रेंज देने के बाद आपको लगाना है कॉमा। इसके बाद आपको लिखना है यहाँ M A T C H match. Match लिखने के बाद आपको लगाना है यहाँ पर ब्रैकेट। ब्रैकेट लगाने के बाद फ्रेंड्स अब मैच कहाँ से कराना है आपको, इस सेल से कराना है। तो इस सेल को मैंने किया सिलेक्ट। सेलेक्ट करने के बाद मैंने लगाया यहाँ पर कॉमा। कॉमा लगाने के बाद आप, आपको किस एरे में दिखाना है, तो यहाँ से हमको दिखाना है रोल नंबर वाली लाइन कॉलम को। तो हम क्या करेंगे, इस रोल नंबरों को जो भी आपके रोल नंबर हैं उनको आपको सेलेक्ट कर लेना है इस तरह, उनकी रेंज देना है आपको। ये हमने रेंज दे दी है फ्रेंड्स। इसके बाद यहाँ पर लगाना है आपको कॉमा। कॉमा लगाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखना है ज़ीरो। एग्जैक्ट मैच के लिए आप ज़ीरो लिखेंगे। इसके बाद आपको दो ब्रैकेट क्लोज करने हैं, एक आपको एग्जैक्ट मैच के लिए क्लोज करना है ब्रैकेट और एक इंडेक्स वाला ब्रैकेट क्लोज कर देना है। इसके बाद आपको कर देना है ओके। ओके करने के बाद इसको क्लोज कर दीजिए, कोई बात नहीं, यहाँ से आप क्लोज कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ क्लोज तो मैंने कर दिया। अभी अगर हम यहाँ पर कोई नंबर चेंज करते हैं तो यहाँ भी कुछ नहीं होता है, ना तो यहाँ तो भी पिक्चर भी नहीं आई फ्रेंड्स। अब यहाँ पिक्चर कैसे आएगी, सबसे पहले आपको अपनी फर्स्ट पिक्चर जो आपकी है उस पर आपको उस सेल को सेलेक्ट करना है, पिक्चर को सेलेक्ट नहीं करना है। पिक्चर को इस तरह नहीं सेलेक्ट करना है फ्रेंड्स, आपको सेल को सेलेक्ट करना है ऐसे। इसके बाद इसको आप कर लीजिए कॉपी, कंट्रोल सी से। कॉपी करने के बाद आपको राइट क्लिक करना है यहाँ पर और यहाँ आना है आपको पेस्ट स्पेशल में। पेस्ट स्पेशल में देखिए यहाँ पर आपको दिखाई पड़ रहा होगा नीचे इंडेक्स लिंक्ड पिक्चर, यहाँ पे लिखा है लिंक्ड पिक्चर पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप लिंक पिक्चर पे क्लिक करेंगे देखिए यहाँ फोटो आ गया है। अब यहाँ पे अगर कोई वैल्यू आप चेंज करते हैं तो देखिए अभी भी आपकी पिक्चर चेंज नहीं होती है। वो कब चेंज होगी, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, फार्मूला बार पे आपको जाना है और यहाँ पर आपको वही नेम लिखना है जो नाम आपने दिया था नेम मैनेजर में। तो मैंने दिया था A S T H A. इसके बाद सिंपली आपको कर देना है एंटर। जैसे एंटर करेंगे तो देखिए यहाँ पर 21 यानी 21 नंबर कॉलम के सामने जो हमारा 21 नंबर रोल नंबर था उसके सामने देखिए ये पिक्चर लगी है। तो देखिए यहाँ पर ये पिक्चर शो कर रही है फ्रेंड्स।
अब यहाँ पर हम जैसे ही वैल्यू चेंज करते हैं, जैसे मेरी पहले ये देखिए बीस नंबर वाला जो हमारा सेल है और बीस नंबर वाले कॉलम के सामने ये पिक्चर लगी हुई है। तो जैसे यहाँ पर हम बीस नंबर लेते हैं अपना, मैंने ये बीस नंबर ले लिया, देखिए बीस नंबर लिया तो यहाँ पर बीस नंबर की पिक्चर चेंज हो गई। तो यहाँ पर आप जो वैल्यू रखेंगे, जो वैल्यू लगाएंगे, उस वैल्यू के सामने की जो भी पिक्चर है, उस रोल नंबर के सामने की जो भी पिक्चर है वो चेंज होगी, ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगी। अगर हम इस पिक्चर में कोई भी फॉर्मेटिंग करते हैं, जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, देखिए इसकी साइज़ अगर हम बढ़ाते हैं इस पिक्चर की, तो वहाँ पर देखिए उस पिक्चर में भी चेंजिंग हो रही है। तो ये होता है, किसके द्वारा होता है, ये लुकअप पिक्चर के द्वारा होता है फ्रेंड्स। तो इस तरह आप लोग भी इसका लुकअप पिक्चर का यूज कर सकते हैं, ये फार्मूला आप लगा सकते हैं। इसकी प्रैक्टिस करके आप लोग ज़रूर देखिए फ्रेंड्स। इस वीडियो को आप लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स। जय हिंद।